Question number twenty one, assume X, Y, Z, W and P are matrices of order this, this and this. हमें यहाँ पर पांच मैट्रिसेस की बात कही है, सबके ऑर्डर यहाँ पर मेंशन कर रखे हैं रेस्पेक्टिवली, उसके बेसिस पर हमें क्वेश्चन ट्वेंटी वन का आंसर देना है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है the restriction on N K and P so that P Y plus W Y will be defined are. यहाँ पर कहा है अगर P और Y मैट्रिक्स की मल्टीप्लिकेशन हो और W और Y मैट्रिक्स की मल्टीप्लिकेशन हो जाए तो N, K और P की वैल्यू क्या होगी वो हमें बतानी है। ये सभी ऑप्शन दे रखे हैं, तो P और Y, P मैट्रिक्स है, इसको हम कैसे लिखेंगे इस तरीके से, Y मैट्रिक्स है इस तरीके से इनकी मल्टीप्लाई होगी, प्लस ये हो गई W मैट्रिक्स और ये हो गई Y मैट्रिक्स। अब पहले चलो ऑर्डर के ऊपर, जो P मैट्रिक्स है इसका ऑर्डर दे रखा है P क्रॉस K, तो यहाँ पर लिखेंगे P क्रॉस K, ये रो है और ये कॉलम है। फिर Y मैट्रिक्स के ऊपर आ जाओ, ये है थ्री इंटू के, ये रो है और ये कॉलम है। फिर W है, इसके लिए दिया है n into three, Y matrix का ऑर्डर है थ्री इंटू के, ये हमें दिया है। अब यहाँ पर हमें बताना है N, K और P के लिए क्या रिजल्ट फॉर्म होगा, ये हमें बताना है। तो देखो P और Y की यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रही है। अब मल्टीप्लाई होकर जो रिजल्ट आएगा वो किस ऑर्डर का होता है वो पहले समझते हैं। तो मान लो दो मैट्रिक्स की हम मल्टीप्लाई करते हैं तो रिजल्ट जो आएगा वो किस ऑर्डर का आएगा, फर्स्ट वाली मैट्रिक्स की रो और सेकंड वाली मैट्रिक्स का कॉलम, P इंटू के, ओके आएगा रिजल्ट। जो भी ये रिजल्ट होगा, फिर प्लस का साइन है। अब यहाँ पर इन दोनों से मल्टीप्लाई होकर कुछ रिजल्ट आएगा, ये जो रिजल्ट आएगा ये होगा यहाँ से रो और इसके कॉलम का, तो यहाँ पर आएगा n इंटू के। इस तरीके से रिजल्ट आता है। अब यहाँ पर कहा है दोनों मैट्रिक्स को ऐड किया है और दो मैट्रिक्स को हम ऐड करेंगे तो दोनों का ऑर्डर सेम होना चाहिए। इसका मतलब P cross K is equal to होना चाहिए N क्रॉस K। K अब K और K तो इक्वल है, ये देखो K और K तो इक्वल है, तो P इज इक्वल टू होगा N के, ठीक है, P इज इक्वल टू होगा N के, ये कंडीशन बन गई। जब P is equal to N होगा तभी ये रिजल्ट होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन देख लेते हैं, ओनली ऑप्शन ए के अंदर है P is equal to N दे रखा है, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो गया। बट यहाँ पर K की वैल्यू भी फाइंड करनी है। अब सिर्फ ऑप्शन टिक करना होता तो यहीं से हम टिक कर सकते हैं, बट अगर हमें K की वैल्यू फाइंड करनी है कि क्या होगी तो फाइंड कर लेते हैं। K फाइंड होगा यहाँ से, यहाँ पर P और Y की मल्टीप्लिकेशन हुई है, यहाँ पर K कॉलम है और थ्री रॉ है, तो हमेशा जब भी दो मैट्रिक्स की मल्टीप्लिकेशन होगी तो पहले की कॉलम और सेकंड वाले की रॉ हमेशा इक्वल होनी चाहिए। इन दोनों का रिलेशन होता है इक्वालिटी का। तो यहाँ से कंपेयर करके हम k is equal to three find करेंगे तो k is equal to आ गया थ्री। देखो यहाँ पर भी दे रखा है इसकी कॉलम और इसकी row three is equal to three है, तभी मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल होगी। ये दो कंडीशन होती है, तो k is equal to आ गया थ्री, तो option option A is the correct option.